जनपज शामली में शुगर मिलो पर किसानों का लगभग 757.85 करोड रुपय गन्ना का बकाया मूल्य बाकी है जिसमें शामली चीनी मिल पर 297 करोड उने चीली मिल पर 201.21 करोड थाना भवन चीनी मिल पर 277.75 करोड किसानों का बकाया है वहीं आज सेकडो के दादत में किसान अपने नेता विनोध निर्वाल की आगुआई में जिला गन्ना अधिकारी शामली से मिले जहां पर उनोंने जिला गन्ना अधिकारी से मांग की कि जो किसान गंफीर रूप से बीमारी से पीड़े थें उनके परिवार वालों को गन्ना भुकदान ततकाल प्रभाव से कराये जो है ताकि जो गिसानों के घर में बिमार व्यक्ति है वो उसका अच्छे से इलाज करा सके किसान नेता विनोद निर्वाल ने कहा कि किसान ने साल भर अपनी फसल को पसीने से सीच कर मिल को दे दिया है और अब मिल मालिक उनका बकाया भुकतान नहीं कर रहे हैं ऐसे में किसान अपना इलाज कराने को भी महताज हो गया है लिहाजा जिन परिवार में कोई भी व्यक्ति गंभीर बिमारी से पेडित है उसका श्वेगर अतिस श्वेगर भुगतान किया जाए ताकि वो अपना इलाज करा सके सामली जिले में 757 कुरोड बकाया गन्ना भुगतान किसानों का हैं और भुगतान नहीं हो पा रहा है सामली मेल की स्थिति इतनी बुरी है हमें सूचना मिली कि 80 कुरोड 90 कुरोड की चिन्नी इनों ने बेच दी और वो यह पैसा अपने मद में यूज कर लिया जो किसान को भुगतान का पैसा था करीब 2-3 लाग कोंड़ चिन्नी यह बेच चुके और सबसा बड़ी बात यह है कि किसान के बच्चे जो बीमार है किसान प्रिवार बीमार है जो कैंसर की बीमार से इम्समपड़ा जो चंडी गट पड़े मेरे पड़े पानी पद़े जिसका टेक आरे जिसकी किडिनी फैल हो ली जिसके डेलेस ही सोरी जिसकी लिवर फैल हो लिए अग कैंसर जैसे मरीज हैं उनका तत्काल भुगतान कर रहा लेकिन सामने मील उसका भुगतान निकर रहा वे किसान के प्रिवार के बच्चे कल एक गाउं का किसान था वो सुगर मील में GM के गेट पाजोड के करता कि मेरा प्रिदेश के बड़े बड़े निता किसानों के गन्ना बकाया के भुगतान 24 घंटे और शीगर तिशीगर करने का दावा करते हैं मगर इसकी जमीनी हकीकत बिलकुल उलट है पंजाब केस्टी टीवी के लिए शामली से पंकज मलिक के रिपूर्ट